आज की सबसे बड़ी ख़बर आपके लिए ये है कि चंद्रमा पर लेंड करने के जो रेस भारत के चंद्रियान 3 और रश्या के लूना 25 के बीच चल रही थी उस रेस से अब रश्या बाहर हो गया है लूना 25 चंद्रमा पर लेंड करने से पहले ही क्रैश हो गया है जबकि चंद्रियान 3 23 अगस्त को चंद्रमा पर लेंड करेगा आज हम आपको बताएंगे कि ये भारत के लिए एक एतिहासिक उपलब्दी है और इससे भारत की छवी अंत्रिक्ष की दुनिया में अब चांद की तरह चबकेगी लेकिन इस विशलेशन की शुरुआत हम इन तस्वीरों से करना चाहते हैं जिनमें चंद्रमा की सते को आप काफी करीब से देख पाएंगे यह तस्वीरें चंद्रियान 3 के जिस कैमरे से खीची गई है उस कैमरे को Lander Hazard Detection and Avoidance कैमरा कहते हैं और यह वही कैमरा है जो चंद्रियान 3 को चंद्रमा के साउथ पोल पर लेंडिंग साइट का चायन करने में मदद करेगा और उसकी सौफ्ट लेंडिंग कराएगा यानि यह चंद्रियान 3 का एक तरीके से नविगेशन करेगा और उसी कैमरे से चंद्रमा की यह ताजा तस्वीरें आई हैं जो आप देख सकते हैं इसरो का कहना है कि 23 अगस्त को जब चंद्रमा पर सूर्य उद्य होगा तब सूर्य की इनी किरणों के साथ चंद्रियान 3 भी चंद्रमा पर उतरने का प्रयास करेगा और ये लैंडिंग 23 अगस्त को शाम 6 बज कर 4 मिनट पर होगी इसलिए आप अभी से तारीख नोट कर लीजिए 23 अगस्त शाम को 6 बज कर 4 मिनट और आप इसका सीधा प्रसारण आज तक पर देख पाएंगे और इसरो ने कहा है कि वो इस लैंडिंग का लाइव प्रसारण करेगा जो उस दिन 37 मिनट पहले शाम को 5 बज कर 37 मिनट पर शुरू हो जाएगा तो ये इतिहास बनते हुए आप देख सकते हैं क्योंकि इसरो एक लाइव टेलीकास्ट उसका करने वाला है और ये आप आज तक पर भी देख पाएंगे वर्ष 1979 में अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा ने चंद्रमा के लिए अपना पहला मानव मिशन लौंच किया था जिसे अपूलो 11 मिशन कहते हैं उस समय इस मिशन के तहट नील आमस्ट्रॉंग चंद्रमा की सतह पर कदम रखने वाले इतिहास में दुनिया के पहले इंसान बने थे और तब इस मिशन को दुनिया भर में टीवी पर 65 करोड़ों लोगों ने लाइव देखा था जो की एक वर्ल्ड रिकॉर्ड था सूचिए 65 करोड़ों लोग टीवी पर इसे लाइव देख रहे थे उस समय और उस समय हुए इस लाइव प्रसारण की कुछ तस्वीर हैं आज हमने आपके लिए खास तोर पर निकाली हैं हमारे तो शो का नाम भी ब्लैक और वाइट है इसलिए आज आपको इतिहास के ब्लैक और वाइट में लेकर चलते हैं और आप देखिए ये है वर्ष 1979 जब अपोलो 11 चंद्रमा पर लैंड किया था और उस समय ये नासा का कंट्रोल रूम आपको दिखाई दे रहा है और 65 कर लोगों ने तब केलिविजन पर इस घटना को लाइव देखा था इसका लाइव प्रसारण लोगों ने देखा था और ये उसी जमाने की 1969 की तस्वीरें आज हमने आपके लिए निकाली है हम चाहते हैं कि 23 अगस्त को जब चंद्रयान 3 की चंद्रमा पर लैंडिंग का लाइव जरूर देखें और आप चाहें तो आप भी एक ऐसा ही वर्ल्ड रिकॉर्ड बना सकते हैं तो उस दिन आप ये लाइव टेलिकास आज तक पर देख सकते हैं या जो भी आपको प्लेटफॉर्म उपलब्द है आप वहाँ देख सकते हैं और अगर देश के हर नागर अब लगभग 100 किलोमीटर बची हैं सोचिए इस समय चंद्रियान 3 चंद्रमा से सर्फ 100 किलोमीटर दूर है और जब ये दूरी घटकर 30 किलोमीटर रह जाएगी तब चंद्रियान 3 का लेंडर चंद्रमा के सौथ पोल पर सौफ्ट लेंडिंग की कोशिश करेगा अभी फिलाल ये चंद्रमा की कक्षा में ही चक्कर लगा रहा है जहां चंद्रियान 2 के ओर्बिटर ने चंद्रियान 3 का स्वागत किया है तो जो चंद्रियान 2 का ओर्बिटर था वो अभी भी वहीं है और उसने ही चंद्रियान 2 के ओर्बिटर ने चंद्रियान 3 का मिटर दूर है और चंदर्मा की कक्षा में ही चंद्रियान 3 और चंद्रियान 2 के orbiter की ये मुलाकात हुई है इस तक और कहना है कि अगर लेंडिंग से पहले चंद्रियान 2 की तरह चंद्रियान 3 के सारे sensors फेल भी हो जाते हैं और इसके लेंडर के भी दोनों इंजन्स अगर बंद भी हो जाते हैं तब भी चंद्रयान 3 चंद्रमा के साउथ पोल पर लेंडिंग करने में सफल हो जाएगा और इसरों के वैज्ञानिक ये बात इसलिए इतने विश्वास और भरोसे के साथ कह रहे हैं क्योंकि चंद्रयान 3 को चंद्रयान 2 की गलतियों से सीख लेकर डिजाइन किया गया है और इसमें बहुत सारे बदलाव किये गये हैं पिछली बार चंद्रयान 2 के प्रोपल्शन मोड्यूल में खराबी का पता चला था जो चंद्रमा की सतय से 100 किलो मिटर उपर लेंडर और रोवर से अलग होता है लेकिन पिछली बार इसने ल गटना से सीख लेते हुए कई बड़े-बड़े बदलाव किये हैं इसके अलावा जिन पैरों पर चंद्रयान 3 चंद्रमा की सतय पर उतरेगा उन पैरों को इस बार कहीं ज्यादा मजबूत बनाया गया है और इसके लिए इसरों की टीम ने मौजूदा लेंडर को और क्रेन से उपर से नीचे गिरा कर भी इसको टेस्ट किया ताकि ये पता लगाया जा सके कि अगर लेंडिंग के दौरान ज्यादा गती से ये लेंडर चंद्रमा की सतय पर अगर उतरता भी है लेंड भी करता है और हार्ड लेंडिंग भी होती है तो भी वो इस दबाव को और इस शौक को आसानी से सह पाए इसी तरह soft landing के लिए चंद्रयान 3 की landing velocity speed को भी बढ़ा दिया गया है पहले speed 2 meter per second थी लेकिन अब ये 3 meter per second कर दी गई है landing velocity speed का मतलब ये होता है कि किस गती से कोई object, कोई वस्तू उपर से नीचे आती है primary landing में परिशानी आने पर चंद्रयान 3 को दूसरी site पर land कराया जासा के इसके लिए भी इस अंत्रिक्षियान की इंदन क्षमता को बढ़ा दिया गया है यानि अगर एक जगा land नहीं कर पाएगा तो फिर दूसरे site को खोज कर वहाँ land करेगा इसके लावा ऐसा भी माना जाता है कि चंद्रयान 2 के lander में 5 thruster engines थे जिनकी वज़े से इसकी soft landing में कुछ गड़बड़ी आई थी इसलिए चंद्रयान 3 में thruster engines की संख्या अब घटा कर 5 से 4 कर दी गई है और जो central thruster engine था उसे अब हटा दिया गया है और यहीं वज़ा है कि इस रो इस बार पूरे विश्वास के साथ कह रहा है कि भारत का विक्रम lander इस बार चंद्रमा पर सुरक्षित अपने कदम रखने में काम्याब हो जाएगा हाला कि इस landing से पहले के 15 minutes सबसे ज्यादा महत्पूर होंगे और इन 15 minutes को 15 minutes of terror कहते हैं क्योंकि यह वो समय होता है जब किसी अंत्रिक्षियान की चंद्रमा से दूरी सबसे कम होती है और इसी दौरान ये अंत्रिक्षियान चंद्रमा की कक्षा से उसकी सतय पर landing की कोशिश करता है पिछली बार इसी प्रक्रिया में इसरो का चंद्रियान 2 से समपर तूट गया था और 20 अगस्त को रश्या का जो लूना 25 क्रेश हुआ है उसके साथ भी बिलकुल यही हुआ था रश्या की अंत्रिक्ष एजिंसी भी लूना 25 को चंद्रमा के साउथ पोल पर उतारना चाती थी और उसने लूना 25 को सिर्फ 10 दिन पहले ही इसी महीने 11 अगस्त को लॉंच किया था और 21 अगस्त को यानि आज के दिन ये अंत्रिक्ष एजिंसी चंद्रमा की सतय पर सौफ्ट लेंडिंग करने वाला था इसकी लेंडिंग आज होनी थी लेकिन उससे पहले ही ये क्रैश हो गया रश्या के लिए एक बड़ा जटका है रश्या का कहना है कि लूना 25 को चंद्रमा की जिस प्री लेंडिंग और्बिट में होना चाहिए था वो उस और्बिट से भटक गया आप कहा सकते हैं सरल भाशा में कि ये जो सेटलाइट था ये अपना रास्ता भटक गया ये बीच में से खो गया और जो रास्ता इसके लिए बनाय गया था जो और्बिट बनाय गया था उससे ये अलग हो गया और इसके बाद वो चंद्रमा की सतय पर क्रेश हो गया इसका मतलब यह है कि लूना 25 चंद्रियान 2 की ही तरह अपने आखरी चरण में भी नहीं पहुच पाया और लेंडिंग से एक दिन पहले ही ये दुरगटना गरस्त हो गया यह जिस स्टेज में चंद्रियान 2 क्रेश पहुचा उससे पहले ही क्रेश हो गया पिछले चार वर्षों में रश्या दुनिया का चौथा ऐसा देश है जो अपने मून मिशन में असफल रहा है रश्या से पहले इसरेल जापान और भारत के मून मिशन्स भी नाकाम हो चुके हैं और यह सारे मिशन्स लेंडिंग से प जो मून मिशन्स हैं वो इसी समय नाकाम्याब हुए है हाला कि इन देशों में भारत अकेला ऐसा देश है जिसमें अपना नया चंद्रयान भी चंद्रमा पर भेज दिया है और यह 23 अगस्त को चंद्रमा की सतय पर लेंड कर जाएगा और इसी के तीन दिन बाद 26 अगस्त को जापान भी अपना मून मिशन लॉंच कर रहा है और ये बात अब रश्या को काफी परिशान कर रही है क्योंकि रश्या इस रेस में पीछे चूट गया है